खबरे मुगेली जिला के ग्राम पंचाय जल्ली के शिरोंज पूर शास्की प्रात्मिक शाला का इस स्कूल में बच्चों को पढ़ाने लिखाने के बज़ाए पालक बलिकाओं को ज़ाडू लगवाया जाता है जिसकी जानकारी ग्रामिडों ने पत्रकारों को दिया वहीं पत्रकारों द्वारा मौका मुआयना करने पर पता चला कि यह बात भी सत्यार्थ है स्कूल की प्रधान पाठक ताराचन सोनवानी बच्चों से ज़ाडू लगवा रहे थे वहीं स्कूल का स्वी पर नदारत था पत्रकारों द्वारा प्रधान पाठक से पूछा गया कि आप बच्चों से ज़ाडू क्यों लगवाते हैं जिस पर लापरवा प्रधान पाठक का कहना था कि ज़ाडू लगाने से बच्चों को सिक्षा मिलती है और बच्चों को ज़ाडू लगवाना ही चाहिए खबर के माद्यम से प्रकाशित भी किया था जिसमें अब तक उच्च अधिकारियों द्वारा लापरवा प्रधान पाठक के उपर किसी भी प्रकार की गोई गारवाई नहीं की गई है इस वज़ा से उनके होसले और भी मजबूत होते नजर आ रहे हैं वही खबर चलाय जाने के उपरान बौखलाय प्रधान पाठक ने हमारे समवादाता से भी बत्तमीजी करने की कोशिश की लापरवा प्रधान पाठक ताराकन सुनवानी को अपने सिक्षा विभाद के अधिकारियों से किसी भी प्रकार का डर्भ है नहीं है खबर प्रकासित होने के बाद अब याद देखने वाली बात होगी कि क्या उच्चादी कार्यों दौरा बत्तमीजी करने वाले प्रधान पाठर के ऊपर किसी प्रकार की कोई कारवाई की जाती है या फिर ऐसे ही उसे आजाज छोड बच्चों को जाडू लगवा कर सिक्षा देने की बात दिक्या जाता रहेगा वोगेले से पोखराज खांडे की रिपोर्ट आर जे रमजाज है